Hello guys, welcome to TechBuzz. आज मैं कंपेयर कर रहा हूँ OnePlus Nord 2T और Vivo V23 का। दोनों ही premium mid ranger 5G phones है। OnePlus Nord में दिया है Mediatek Dimensity 1300 और इसमें दिया है Mediatek Dimensity 920। तो आज मैं दोनों का एक इन डेप्थ comparison करूंगा, बात करूंगा दोनों के डिज़ाइन, कैमरा, फीचर्स और गेमिंग परफॉर्मेंस के बारे में, और आपको बताऊंगा कि दोनों में से कौन सा फ़ोन लेना बेटर होगा। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको फ्यूचर वीडियो के नोटिफिकेशन आ सके। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले डिज़ाइन की बात करेंगे तो Nord 2T में smooth matte finish glass back panel मिलता है। इसका कैमरा मॉड्यूल का डिज़ाइन भी काफ़ी यूनिक है, जिस पर ऊपर एक बड़ा सा सेंसर है और नीचे दो छोटे sensor diagonally placed. Vivo V23 के बैक में AG fluoride glass finish दिया गया है और ये गोल्डन कलर UV rays के नीचे कलर चेंज करता है। कैमरा मॉड्यूल का डिज़ाइन इसका भी अच्छा है विद दो बड़े और एक छोटा सेंसर, और लुक में Vivo V23 ज़्यादा प्रीमियम दिखता है। दोनों फ़ोन्स में बैक पैनल पर फिंगरप्रिंट मार्क नहीं आते और दोनों फ़ोन्स में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, बट OnePlus में एडिशनल फ्लिकर सेंसर दिया गया है। Vivo में है flat shiny finish aluminium frame और OnePlus में curved shiny finish plastic frame. बाकी दोनों में ड्यूल 5G SIM का सपोर्ट है। OnePlus में स्टीरियो स्पीकर है और Vivo में सिंगल स्पीकर। OnePlus में एडिशनली अलर्ट स्लाइडर भी दिया गया है और Vivo में दो फ्रंट फेसिंग LED lights दी गई है जो अंधेरे में सेल्फी लेते वक्त काफ़ी काम आती है। इन हैंड फील की बात करेंगे तो OnePlus में कर्व्ड फ्रेम और कर्व बैक की वजह से ग्रिप काफ़ी अच्छा मिलता है और पकड़ने में कंफर्टेबल भी लगता है। Vivo flat frame और फ्लैट बैक की वजह से होल्ड करने में ज़्यादा प्रीमियम लगता है, बट ग्रिप इतना अच्छा नहीं है और इतना कंफर्टेबल भी नहीं लगता। But build quality wise Vivo he better लगता है। OnePlus में सिंगल पंच होल सेल्फी कैमरा है और Vivo में ड्यूल कैमराज है नॉच पर। बेजल देखेंगे तो OnePlus में साइड और टॉप बेजल तो ठीक है, बट नीचे चिन एरिया में ज़्यादा है, जबकि Vivo में OnePlus के मुकाबले काफ़ी कम बेजल है। सेफ्टी के लिए गोरिल्ला ग्लास 5 दिया गया है OnePlus में और Vivo में है स्कॉट सेंसेशन अप ग्लास। अब ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करेंगे तो दोनों फ़ोन्स Android 12 पर है। OnePlus Oxygen OS 12 पर है और Vivo FunTouch OS 12 पर। Android 12 पर होने की वजह से दोनों में कलर थीम और आइकॉन्स का लुक चेंज करने के लिए कस्टमाइजेशन ऑप्शन मिलते हैं, बट Vivo में ज़्यादा फीचर्स है। UI दोनों का काफ़ी स्मूथ है, कोई लैग या जिटरीनेस नहीं है। दोनों फ़ोन्स काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड है। Vivo में काफ़ी ब्लोटर ऐप्स भरे पड़े हैं जैसे daily hunt, hot apps, hot games, जोश और मौज, जबकि OnePlus में इनके कंपनी ऐप्स के अलावा कोई भी फालतू के ऐप्स नहीं रहते, जो Oxygen OS का एक एडवांटेज है। अब Speed Test करते हैं इनका। दोनों में से बैकग्राउंड ऐप को क्लियर कर दिया गया है। OnePlus Nord 2T में दिया है Mediatek Dimensity 1300 Chipset और Vivo में है Mediatek Dimensity 920। दोनों के डिटेल स्पेक्स आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो antutu run हो रहा है और हमने वीडियो का स्पीड इंक्रीज़ कर लिया है। तो antutu test हो चुका है और OnePlus ने काफ़ी ज़्यादा स्कोर किया है Vivo के मुकाबले। अब इससे परफॉर्मेंस में फ़र्क पड़ता है नहीं वो तो आगे पता चल जाएगा। तो दोनों फ़ोन्स सेम वाईफाई पर कनेक्टेड है और सभी बैकग्राउंड ऐप को क्लियर कर दिया गया है। सबसे पहले चालू करते हैं बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया या PUBG। दोनों फ़ोन्स PUBG में स्मूथ पर एक्सट्रीम FPS और बैलेंस से लेकर HDR तक अल्ट्रा FPS तक सपोर्ट करते हैं। तो PUBG पहले Vivo में ओपन हुआ है, वो भी अच्छे खासे डिफरेंस है। नेक्स्ट चालू करेंगे बीच बगी रेसिंग 2।
थर्मल्स की बात करेंगे तो दोनों फ़ोन्स गेमिंग के वक्त ज़्यादा हीट नहीं होते, अनलेस आप धूप में बैठ के गेमिंग करो। ये पहले ओपन हुआ है OnePlus में। नेक्स्ट चालू करेंगे Asphalt 9। दोनों फ़ोन्स 8 GB variant है। OnePlus में 5 GB और Vivo में 4 GB की वर्चुअल मेमोरी मिलती है, तो OnePlus आपको टोटल 13 GB और Vivo total 12 GB RAM दे सकता है आपको ज़रूरत पड़ने पर। Asphalt 9 दोनों में एकदम सेम टाइम पर खुला है, तो आप स्कोर है 1-1। आप चालू करेंगे सबवे सर्फर। OnePlus में 4500 mAh की बैटरी है और Vivo में 4200 mAh की, और OnePlus में 6.5 घंटे का और Vivo में 6.25 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिलता है। सबवे सर्फर भी पहले OnePlus में ही लोड हुआ है। अब लास्ट में चालू करेंगे हंग्री शार्क एवोल्यूशन। ये जस्ट पहले ओपन हुआ है Vivo में। गेम स्टार्ट करके देखते हैं। गेम भी जस्ट पहले लोड हुआ है Vivo में, तो 5 में से 2 गेम Vivo में और 2 गेम Nord में पहले खुले हैं और एक टाई था। गेमिंग परफॉर्मेंस दोनों की एकदम सेम है, तो आप दोनों में से कोई भी फ़ोन ले सकते हैं। बाकी OnePlus 80 watt fast charging और Vivo 44 watt fast charging support करता है। रैम मैनेजमेंट Vivo का बेटर है क्योंकि OnePlus काफ़ी बार बैकग्राउंड में खुले ऐप्स को फिर से रीलोड करता है मल्टीटास्किंग से ओपन करने पर, जबकि ऐसा कोई इशू Vivo में नहीं आता। Vivo में मल्टीटास्किंग से ऐप्स ओपन करने पर वहीं से खुलते हैं। I hope ये OnePlus में जल्दी सॉल्व हो जाए सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू। OnePlus Nord 2T में ट्रिपल कैमरा मिलता है, 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। डिटेल स्पेक्स आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। Vivo में भी ट्रिपल कैमराज है, 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा। इसके भी डिटेल स्पेक्स आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोनों फोन्स में बैक कैमरा से 4K at 30 FPS, 1080p 60 FPS video shoot कर सकते हैं। OnePlus में फ्रंट कैमरा से 1080p 30 FPS और Vivo से 4K at 30 FPS video shoot कर सकते हैं। OnePlus में बैक कैमरा में 480 FPS और Vivo में 240 FPS slow-mo मिलता है, बट Vivo में फ्रंट कैमरा में भी 240 FPS slow-mo का ऑप्शन दिया गया है। दोनों फोन्स में live filters, ultra steady video, dual video mode, beauty mode, portrait mode, night mode है। दोनों में कुछ एक्स्ट्रा फीचर भी है, जैसे Vivo में है AR sticker, double exposure और मैक्रो मोड, और OnePlus में है portrait वीडियो और AI colour boost mode. तो चलिए कुछ कैमरा सैंपल देखते हैं। डेटा में कलर्स दोनों में अच्छे आते हैं। OnePlus थोड़ा वाइब्रेंट है Vivo से और शेडो भी ज़्यादातर OnePlus में ही ब्राइट रहते हैं। Vivo में कॉन्ट्रास्ट में हल्का सा इशू आता है और शेडोज़ भी कभी डार्क रहते हैं या फिर कभी कुछ ज़्यादा ही ब्राइट हो जाते हैं। दोनों में अल्ट्रावाइड लेंस भी है जिसमें OnePlus better और प्रॉपर कलर्स डिस्प्ले करता है। HDR sample में OnePlus थोड़ा सा बेटर होता है क्योंकि फोरग्राउंड और सन के बीच प्रॉपर बैलेंस मेंटेन करता है। Vivo कभी कभार शेडो को ब्राइट करके सन को ओवरब्लोन आउट कर देता है। आउटडोर portrait में OnePlus का HDR ठीक से काम नहीं करता क्योंकि पर्सन को ओवर एक्सपोज करके बैकग्राउंड की डिटेल मेंटेन किया है, जबकि Vivo ने यहाँ पर काफ़ी अच्छा काम किया है, दोनों डिटेल्स अच्छे से मेंटेन है। बाकी एज डिटेक्शन दोनों का काफ़ी सिमिलर है। इंडोर में OnePlus थोड़ा सा बेटर है क्योंकि प्रॉपर स्किन टोन कैप्चर किया है, Vivo ने स्किन को कुछ ज़्यादा ही ब्राइट कर दिया है। बाकी इंडोर शॉट्स में OnePlus ही थोड़ा बेटर होता है क्योंकि शेडोज़ और हाईलाइट्स के बीच प्रॉपर बैलेंस मेंटेन करता है। Vivo में कॉन्ट्रास्ट में थोड़ा इशू है।
Vivo में मैक्रो मोड की वजह से आप ऑब्जेक्ट के काफ़ी सामने से भी फोटो कैप्चर कर सकते हैं, जो OnePlus में पॉसिबल नहीं है। लो लाइट में कभी OnePlus थोड़ा बेटर होता है तो कभी Vivo, क्योंकि शेडोज़ OnePlus में ब्राइट रहते हैं और फोटो ज़्यादा Vivo का ब्राइट आता है। बाकी कलर्स Vivo के ही बेटर है। सेल्फी में भी Vivo थोड़ा आगे है क्योंकि स्किन टोन्स थोड़े से प्रॉपर है और शेडोज़ भी ब्राइट है। OnePlus भी अच्छा है बट Vivo जितना नहीं। बाकी डिटेल दोनों में ही शार्प है और इंडोर में भी Vivo का सेल्फी ही बेटर दिखता है। यह है दोनों का वीडियो सैंपल 1080p 60 FPS पर। कलर्स की बात करेंगे तो Nord में कलर बेटर है, Vivo में हल्का सा वार्म टोन है। HDR OnePlus का ही बेटर काम करता है मोस्ट ऑफ the conditions में। वीडियो में भी Vivo में कॉन्ट्रास्ट में थोड़ा इशू आता है। OnePlus में OIS है और Vivo में EIS, इसलिए आप देख सकते हैं कि OnePlus का वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है, जबकि Vivo का वीडियो थोड़ा शेकी है। बाकी फोकस स्पीड भी OnePlus का ही फास्ट और बेटर है, Vivo focusing में थोड़ा टाइम लेता है। यह है दोनों का नाइट सैंपल। Vivo का वीडियो थोड़ा क्रॉप्ड है सॉफ्टवेयर स्टेबलाइजेशन की वजह से। OnePlus का वीडियो ज़्यादा ब्राइट है और डार्क एरियाज में डिटेल्स भी बेटर विजिबल है। चलते वक्त Vivo के वीडियो में काफ़ी ज़्यादा हेजी इफेक्ट आता है। बाकी वीडियो OnePlus का ही ज़्यादा स्टेबल है।
दोनों फ़ोन्स में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक मिलता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक दोनों में ही Vivo V23 OnePlus Nord 2T से ज़्यादा फास्ट है, तो यहाँ पर V23 थोड़ा आगे है।
अब आते हैं डिस्प्ले पर। दोनों में 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले है और दोनों में एनिमेशन, स्क्रॉलिंग एंड स्वाइपिंग एकदम बटरी स्मूथ लगता है। अब चेक करते हैं डिस्प्ले की ब्राइटनेस और सैचुरेशन। OnePlus ऊपर है और Vivo नीचे। दोनों के डिस्प्ले के डिटेल स्पेक्स आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोनों के डिस्प्ले अच्छे खासे ब्राइट और वाइब्रेंट है, बट Vivo का वीडियो थोड़ा ज़्यादा ब्राइट है और OnePlus का वीडियो थोड़ा ज़्यादा वाइब्रेंट है। दोनों के डिस्प्ले HDR10+ compliant भी है। बाकी व्यूइंग एंगल दोनों के काफ़ी सिमिलर है। डिस्प्ले को टिल्ट करने पर भी कलर्स या ब्राइटनेस वॉश्ड आउट नहीं लगते। आउटडोर विजिबिलिटी भी Vivo की ही बेटर है क्योंकि Vivo ज़्यादा ब्राइट है, बट दोनों ही डायरेक्ट सनलाइट के नीचे ठीक से विजिबल रहते हैं।
तो अब करते हैं दोनों के स्पीकर का टेस्ट। Nord 2T में स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं, एक नीचे और दूसरा ऊपर की तरफ, जबकि Vivo में सिर्फ एक ही स्पीकर दिया गया है नीचे की तरफ। तो पहले सुनते हैं OnePlus का साउंड। आप सुनते हैं Vivo का साउंड। तो स्टीरियो स्पीकर्स की वजह से OnePlus Nord काफ़ी ज़्यादा लाउड है, साउंड भी काफ़ी अच्छा मिलता है, क्रिस्प एंड क्लियर है और ट्रेबल्स भी काफ़ी अच्छे हैं। V23 में सिंगल स्पीकर की वजह से साउंड इतना ज़्यादा लाउड नहीं है और साउंड भी थोड़ा दबा हुआ लगता है, तो स्पीकर में OnePlus clear winner है।
तो दोस्तों ये था मेरा in depth comparison video OnePlus Nord 2T और Vivo V23 का। Display, looks, in hand feel और रैम मैनेजमेंट में Vivo better है और स्पीकर, बैटरी बैकअप, फोटो और वीडियो शूटिंग में OnePlus। Gaming performance दोनों की काफ़ी सिमिलर है, बट चार्जिंग स्पीड OnePlus का थोड़ा बेटर है। तो I hope इस वीडियो से आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। हम जल्दी लौटेंगे इसी टेक एंड गैजेट वीडियोस के साथ। So till then stay tuned.